हमें कुछ चटपटा खाने का मन करता है तो सबसे पहले हम बनाते हैं समोसे समोसे बनाना सबको बहुत डिफिकल्ट लगता है लेकिन इसे बनाना बहुत ही असान है आज मैं बहुत ही कम समान में बहुत ही जल्दी समोसे बनाना सिखाऊंगी हेलो दोस्तों आप सबका स्वगत है मनिसाज किचन में छलेश चटपटी रेस्पी को बनाना सुरू करते हैं इसे बनाने के लिए दो कटोड़ी मैदा लेंगे आप कप से दो कप मैदा लेंगे इसमें हम डालेंगे चार बड़ी चमच तेल डाल देंगे मैन करने के लिए साथ ही हम डालेंगे नमक आदी छोटी चमच आप अजवाइन डालना चाहे तो अजवाइन भी डाल सकते हैं मैंने नहीं डाला इसमें सारे चीजों को मिक्स कर लेंगे इसे हाथों से मसलते हुए मैन करेंगे 2-3 मिनट लगते हैं जितने ज़्यादा आप मैन करेंगे उतना खास्टा हमारा समोसा होगा तो इस बात का जरूर ध्यान रखे देखिए इसे मोठी में बाने पेसे कठा हो जाए सारे चीजे इसका मतलब ये मैन हो चुका है इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका एक डो त्यार करेंगे इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के डो त्यार करना है एक साथ पानी बहुत सारे नहीं डालना है जितना हम नॉर्मल आटा लगाते हैं उससे थोड़ा सा सक्थ आटा गुनेंगे इसमें जब डो त्यार हो जाए इसे हम गिले कपड़े से ढखके 15 मिनट के लिए रेश्ट करने के लिए छोड़ देंगे गिले कपड़े से ये आपको ढखना है इसके बाद हम मसाला त्यार करेंगे मसाला त्यार के दने के लिए एक कड़ाई में हम दालेंगे तीन बड़ी चमच तेल, तेल को गरम होने देंगे, आधी छोटी चमच जीरा डालेंगे, एक चोथा एक छोटी चमच हिंग डालेंगे, छोटी चमच बारीक कुटा हुआ धनिया डालेंगे, एक चटक जाए, इसके बाद हम डालेंगे, एक इंच कदू कस करा हुआ अधरक, चार से पांच बारी कटे हुई मिर्ची डालेंगे और इसे हम एक मिनट तक लगतार चराते हुए हुगेंगे इसमें हम डालेंगे बॉयल आलू मैंने यापे आधे केजी के करीब आलू बॉयल करा था उसे मैस करके डाल देंगे इसमें कुछ मसाले डालेंगे एक छोटी चमच धनिया पावडर डालेंगे आधी छोटी चमच हल्दी पावडर इसके बाद हम डालेंगे जीरा पावडर आधी छोटी चमच कस्मेरी लाल मेर्च पावडर डालेंगे एक छोटी चमच इसे कलर बहुत अच्छा आता है आदे चोटे चमच गरम मसाला डालेंगे स्वाद अनुसार नमक इसे हम चमच से चलाते हुए मसाले को मेक्स कर लेंगे और इसे हम लोफ लेम पे 4-5 मिनट तक भूज लेंगे 4-5 मिनट हो गया है भूजते हुए देखिए कितना अच्छा कलर आचुका है इसमें इसमें हम डाल देंगे धनिया पत्ता इससे भी मेक्स कर लेंगे हम एकदम हलवाई जैसे समोसे की मसाले रेडी हो चुके हैं आप इस तरह से मसाले बनाएए समोसे की बहुत ही टेस्टी बनता है जो हमने आठे ढग की रखा था उससे हम 1-2 मिनट तक और मसल के रेडी कर लेंगे देखिए ऐसे एक सक्त आठा आपको गुरुना है और इसमें से थोड़ा सा लेके एकदम रोटी जैसे आपको बेलना है रोटी से थोड़ा सा पत्ला बेलेंगे इससे एकदम नए तरीके से समोसे बनाएंगे बिल्कुल असान तरीका है ये इसमें हाफ-हफ कट कर देंगे आचाको से दोनों तरफ एक-एक बड़ी चमच मसाले डाल देंगे जो हमने रेडी कर रहा था श्टफिंग के लिए चारो तरफ तेल या पानी लगा देंगे दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो प्लीज सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्लीज करना बिल्कुल न भूले एक को हम उठाएंगे ऐसे और एक कोने को हम दूसरे साइड ऐसे चिपकाएंगे देखिए बिल्कुल ऐसे और दूसरे को ऐसे उठाना है और दूसरे साइड हम ऐसे चिपकादेंगे जो ओपर साइड के ऐसे ओपन है इसे भी हम ऐसे हाथों से दबाते हुए चिपकादेंगे देखिए समोसा हमारा बिल्कुल रेडी हो गया एकदम असान तरीके से बना है ना दूसरा भी हम ऐसे ही रेडी कर लेंगे यहाँ पे सारे मैंने बना लिया है यह मिडियम साइज के समोसे बन जाते हैं ऐसे इसे तलने के लिए मैंने हाँ पे कढ़ाई में तेल को गरम कर लिया है समोसे फ्राई करते ताइम हम ध्यान देंगे तेल जादा गरम नहीं होना चाहिए और बहुत कम भी गरम नहीं होना चाहिए मिडियम में तेल को गरम करेंगे एके करके तीन से चार समोसे डाल देंगे और एक से दो मिनट तक एक साइड हम फ्राई करेंगे दूसरे साइड भी पलटके फ्राई कर लेंगे तीन से चार मिनट लगता है इसे उपर निचे करते हुए ओल्डेन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे देखिए इसका कलर आना सुरू हो गया है इसे हम मीडियम फ्लेम पे ही तलेंगे हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं रखेंगे अगर आप हाई फ्लेम रखते हैं तो उपर उपर से जल जाएगा अंदर से कच्चा ही रह जाएगा जिसे समोसा बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा यहाँ पे समोसे मेरे बिल्कुल तल चुके हैं गैस को लो कर देंगे और इसे हम बाहर निकालेंगे दिखिए कितना खस्ता समोसा बना है देखने में भी लग रहा है दूसरा भी हम ऐसा ही तलेंगे फ्लेम को लो कर देंगे तेल को ठंडा होने देंगे उसके बाद हम डालेंगे दूसरे समोसे फ्रेंड्स आपको ये रेस्पी पसंद आई है तो प्लिस लाइक करें कमेंट करें